आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा है कल्याण सिंह को जब बीजेपी ने निकाला तो मुलायम सिंह यादव ने संभाला। इसी पर आज हम चर्चा करेंगे, चूंकि आज उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया है। बीजेपी ने राजकीय सम्मान दिया है, तीन दिन का शोक घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तीन दिन का शोक मनाएंगे और खुद उनके गृह जनपद यानी कि अलीगढ़ में जाएंगे। योगी आदित्यनाथ बिल्कुल आगे आगे रहेंगे इस पूरे अंतिम संस्कार की प्रक्रिया में। बीजेपी कल्याण सिंह को इस तरह से दिखा रही है जैसे कि अभी तक का बीजेपी का सबसे बड़ा नेता कल्याण सिंह ही रहा हो। खास तौर से 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को इस तरह से प्रदर्शित किया जा रहा है जैसे कि कल्याण सिंह ने ही राम मंदिर बनाया हो। उसके पीछे की वजह है 2022 में चुनाव होना है, लोगों को इमोशनली ब्लैकमेल करना है, चुनाव में वोट लेनी है, इसलिए कल्याण सिंह को तो इस तरह से दिखाना ही है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि बीजेपी ने कल्याण सिंह को बाहर का रास्ता दिखा दिया था? यह मामला है 2009 का, जब बीजेपी ने कल्याण सिंह को बाहर का रास्ता दिखा दिया, पार्टी से बाहर कर दिया और उसके बाद कल्याण सिंह का सहारा बने थे समाजवादी पार्टी के नेता मुलायम सिंह यादव। 2009 के लोकसभा चुनाव में स्वतंत्र रूप से यानी कि निर्दलीय चुनाव लड़े थे कल्याण सिंह। बीजेपी ने उनको टिकट तक नहीं दिया था। आप समझने की कोशिश करिए कि एटा से चुनाव लड़े, एटा यादवों का गढ़ है, उसके अलावा लोधों का गढ़ है जिससे कि वो खुद बिलोंग करते हैं। एटा से चुनाव लड़े और समाजवादी पार्टी ने कल्याण सिंह के खिलाफ कोई कैंडिडेट नहीं उतारा। सीधे सीधे तौर पर समर्थन का ऐलान किया गया। मुलायम सिंह ने बाकायदा कल्याण सिंह के समर्थन में रैली भी की वहां पर, जिसको लेकर के आजम खान नाराज हुए और उसके बाद ही आजम खान को बाहर का रास्ता दिखाया गया, लेकिन आजम खान बाहर नहीं हुए और मुखालफत करते रहे। बहरहाल 2009 के चुनाव में एटा से निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ा था कल्याण सिंह को और निर्दलीय ही सपा के समर्थन से वो चुनाव जीते थे और बीजेपी का कैंडिडेट तीसरे नंबर पर पहुंच गया था कल्याण सिंह के खिलाफ। बीएसपी दूसरे नंबर पर रही थी। अब आप समझिए कि वो व्यक्ति, ये दो ऐसे व्यक्ति, एक कल्याण सिंह जिसने कार सेवकों पर गोली चलाने से मना कर दिया था मुख्यमंत्री रहते हुए, कांग्रेस की केंद्र में सरकार थी, वीपी सिंह देश के प्रधानमंत्री हुआ करते थे, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे कल्याण सिंह।
6 दिसंबर उन्नीस को उन्होंने कहा कि कार सेवकों पर गोली चलवाओ। कल्याण सिंह ने गोली चलाने से मना कर दिया। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगा और कल्याण सिंह की जो कुर्सी थी वो चली गई। लेकिन दूसरी तरफ उसी समय में देश के रक्षा मंत्री थे मुलायम सिंह यादव, उनके ऑर्डर के बाद कार सेवकों पर गोलियां चली थी। हालांकि एक साल पहले चली थी गोलियां, लेकिन कल्याण सिंह ने गोलियां नहीं चलवाई थी, जिसके बाद ये पूरा मामला हुआ था। लेकिन उस सब के बावजूद भी 2009 में कल्याण सिंह को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया था और समाजवादी पार्टी की वजह से कल्याण सिंह दोबारा से 2009 में निर्दलीय चुनाव लड़के लोकसभा पहुंचे थे। हालांकि बाद में मुलायम सिंह ने अपने इस काम के लिए माफ़ी मांगी, कल्याण सिंह को अपने साथ लेने के लिए मुस्लिम समाज से माफ़ी मांगनी पड़ी और उसके बाद 2012 में आजम खान के साथ चुनाव लड़ा गया और 2012 में मुलायम सिंह की सरकार दोबारा से बनी उत्तर प्रदेश में और अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बने। ये सारे घटनाक्रम वो हैं जब कल्याण सिंह को बीजेपी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया था। उसके बाद कल्याण सिंह ने अपनी खुद की पार्टी भी बना ली थी, लेकिन बाद में वो पार्टी चल नहीं पाई तो दोबारा से बीजेपी में शामिल हो गए थे। आज जब कल्याण सिंह का निधन हुआ तो बीजेपी इस तरह से शोक में डूबी जैसे कि कल्याण सिंह का कभी बीजेपी से मनमुटाव ही नहीं रहा हो, कभी बीजेपी से बाहर ही नहीं गए हों। लेकिन इस सब के पीछे की एक वजह है कि कल्याण सिंह के नाम पर 2022 का चुनाव लड़ने की ये तैयारी साफ-साफ दिखाई देती है। आप इस पूरे मामले को किस तरह से देखते हैं, अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में चाहें जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।